Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with our next lesson plan of social science. Social science का हम नेक्स्ट लेसन प्लान डिस्कस करने जा रहे हैं। इस लेसन प्लान के अंदर हम सिविक्स का लेसन प्लान डिस्कस करेंगे, जैसे कि नागरिक शास्त्र हम जिसे कहते हैं सिविक्स। इसका लेसन प्लान हमारा है कानून और samajik nyaay, और ये चैप्टर हमारा है एट्थ क्लास का। तो इसको हम डिस्कस करने वाले हैं, सारी डिटेल में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हमें इसके पूरे कंटेंट को फॉलो करते हुए पूरा लेसन प्लान बनाना है। जिस स्टूडेंट ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर प्रेस कर ले, जिससे जल्दी से जल्दी उनके पास हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच जाए। तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो, जिसके अंदर हम डिस्कस कर रहे हैं सोशल साइंस का लेसन प्लान, नागरिक शास्त्र का kanoon or samajik nyaay. तो ये हमारा आज का लेसन प्लान है, क्लास एट्थ का है। सबसे पहले हम देखेंगे कि इसके अंदर हम मेनली लिखते क्या हैं। सबसे स्टार्टिंग हमारी कहाँ से होती है, हम ब्लैक बोर्ड एंट्रीज से स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम दिनांक, कक्षा, विषय, उपविषय, प्रकरण, कालांश और अवधि लिखते हैं। दिनांक जिस डेट को हम पढ़ा रहे हैं, कक्षा हमारी एट्थ, विषय हमारा सामाजिक विज्ञान, उपविषय हमारा नागरिक शास्त्र, प्रकरण kanoon or samajik nyaay, कालांश हमारा जिस भी पीरियड में हम पढ़ा रहे हैं, और अवधि हमारी thirty five to forty minute, जितने भी मिनट्स का हमारा पूरा पीरियड है। सबसे पहले हम लिखते हैं सामान्य उद्देश्य। सामाजिक विज्ञान के सामान्य उद्देश्य लिखते हैं, जिसके अंदर हम फोर टू फाइव हमारे उद्देश्य ऑब्जेक्टिव्स लिखते हैं। तो पहला है हमारा छात्रों को भौगोलिक व सामाजिक ज्ञान कराना, छात्रों को जीविकोपार्जन के योग्य बनाना, छात्रों में सामाजिक नियमों का विकास करना, छात्रों में स्वदेश प्रेम की भावना का विकास करना, और फिफ्थ है हमारा भौगोलिक स्थितियों का मानव जाति पर पड़ने वाले पड़ने वाले प्रभावों को समझना। तो ये हमारे पास कुछ सामान्य उद्देश्य हैं। विशिष्ट उद्देश्य हमारे कैसे हैं, जिसके अंदर हमारा फर्स्ट है ज्ञानात्मक, सेकंड है बोधात्मक, थर्ड है हमारा प्रयोगात्मक और फोर्थ है हमारा कौशलात्मक। तो प्रयोगात्मक सबसे पहले जो हमारा ज्ञानात्मक है उसमें हम क्या लिखते हैं, छात्र कानून से संबंधित ज्ञान का प्रत्यास्मरण करेंगे। पहला हमारा होता है ज्ञानात्मक। दूसरा है बोधात्मक, छात्र kanoon or samajik nyaay को विस्तार से समझ पाएंगे। प्रयोगात्मक में क्या है हमारे पास, छात्र अपने ज्ञान का प्रयोग कार्यपुस्तिका में उत्तर लिखने हेतु करेंगे। और कौशलात्मक में हमारे पास क्या है, छात्र ऐसी कानूनी समझ का उपयोग कर अपने मानसिक कौशल को बढ़ा पाएंगे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्या है, सामाजिक, जो हमारे सामाजिक विज्ञान में जिस तरीके से हम टीचिंग एड्स का यूज़ करते हैं उसमें शिक्षक सहायक सामग्री हमारी कौन सी होती है, टीचिंग एड्स या टीचिंग लर्निंग मटेरियल हमारे कौन से होते हैं, दो तरीके के।
सामान्य और विशिष्ट यानी कि जनरल और स्पेसिफिक। तो जनरल में हम क्या यूज़ करते हैं? चौक, डस्टर, ब्लैक बोर्ड, संकेतक यानी कि पॉइंटर, लपेट श्यामपट्ट यानी कि रोलर बोर्ड। तो इस तरीके से हम कुछ कॉमनली और बुक भी यूज़ करते हैं हम, जिसमें से हम चैप्टर पढ़ाते हैं बच्चों को। विशिष्ट हमारा क्या है? चार्ट, यानी कि अगर हम कोई भी चार्ट दिखा रहे हैं जिसका हमने लेसन प्लान बनाया है जिस चैप्टर का, उसमें अगर कोई भी ऐसा टॉपिक है जिसको हम चार्ट के थ्रू एक्सप्लेन कर सकते हैं तो हमें इसमें चार्ट बनाना होता है। ये हमारा विशिष्ट होता है, विशिष्ट सहायक सामग्री हमारी टीएलएम। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है पूर्वाज्ञान, यानी कि स्टूडेंट्स के पास उनकी जो प्रीवियस नॉलेज होती है वो देखते हैं हम। तो छात्र दुर्घटनाओं के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। इसके अंदर नेक्स्ट है हमारे पास प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न क्या होते हैं? हम अपने टॉपिक तक जाने के लिए और बच्चों की प्रीवियस नॉलेज चेक करने के लिए प्रस्तावना प्रश्न बच्चों से पूछते हैं। प्रस्तावना प्रश्न हम बच्चों के लेवल के पूछेंगे ताकि बच्चे उसका ईजिली आंसर कर पाए। जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं बच्चों के आंसर, वैसे ही आंसर हमारे पास आए। तो सबसे पहला हम इसके अंदर देखेंगे कौन कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं। एक टीचर्स एक्टिविटी, एक स्टूडेंट्स एक्टिविटी। टीचर्स क्वेश्चन करते हैं और स्टूडेंट्स आंसर करते हैं। तीन से चार या चार से पाँच क्वेश्चन हम इसके अंदर पूछते हैं, जहाँ तक जब तक हम टॉपिक पे नहीं चले जाते। ज़्यादा नहीं पूछना, थ्री टू फोर या फोर टू फाइव लास्ट। उसके बाद हम इसमें देखेंगे कि कौन कौन से प्रश्न हमने इसके लिए पूछे। अगर कोई अपराध करता है तो क्या होता है? तो सज़ा मिलती है। सज़ा किसके द्वारा दी जाती है? पुलिस के द्वारा दी जाती है। पुलिस किन नियमों का पालन पालन करते हैं? कानून के नियमों का। और अगर किसी को बिना अपराध के सज़ा मिल जाए तो क्या करते हैं? तो बच्चे मौन रहेंगे, बच्चों को इसका आंसर नहीं पता होगा। ये उनके लिए प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन यानी कि समस्यात्मक प्रश्न होगा। उसके बाद हम अपना उद्देश्य कथन बोलते हैं। जब बच्चे निरुत्तर हो जाते हैं तब हम अपना उद्देश्य कथन बोलते हैं। छात्रों, आज हम नागरिक शास्त्र का पाठ kanoon or samajik nyay का विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो ये हमारे पास क्या है? उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन बोलते वक्त ही हम प्रकरण की जगह पर प्रकरण के सामने अपना टॉपिक लिखते हैं। उसके बाद प्रस्तुतिकरण, प्रेजेंटेशन जो है वो क्या है हमारी? प्रेजेंटेशन हम बुक को पढ़ के उसके बाद जब लेसन प्लान बनाते हैं तो हम बुक के ही सारे पॉइंट्स यहाँ पर लिखते हैं। तो इसमें कुछ कॉलम्स होते हैं जैसे कि शिक्षण बिंदु, शिक्षक क्रियाएं, छात्र छात्रा क्रियाएं, शिक्षण विधियां, शिक्षण सामग्री, श्यामपट्ट कार्य, मूल्यांकन। तो इस तरीके के हमारे पास यहाँ पे <clears throat> कॉलम्स होते हैं। इसके अंदर सबसे पहले जो शिक्षण बिंदु है उसमें हमें अपने सारे टीचिंग पॉइंट्स लिखने होते हैं। जैसे कि पहला है भोपाल गैस त्रासदी, यानी कि इसके अंदर जो भोपाल की ट्रेजेडी है जो गैस की, वो यहाँ पर बताई गई है पूरी, तो उसके बारे में हमें ये लिखना है। तो भोपाल गैस त्रासदी के बारे में हमें यहाँ पर बच्चों को बताना है। चौबीस साल पहले भोपाल में दुनिया की सबसे भीषण औद्योगिक त्रासदी हुई। भोपाल में यूनियन कार्बन कार्बाइड नामक अमेरिकी कंपनी, जो भी इसका नाम है, ये नाम बताएंगे पहले हम बच्चों को। अमेरिकी कंपनी कारखाना था जिसमें कीटनाशक बनाए जाते थे। 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को रात के 2 बजे यूनियन कार्बाइड के इसी संयंत्र से क्या हुआ, मिथाइल आइसोडाइनाइड गैस जो थी वो रिसने लगी, मतलब वहाँ से लीकेज होने लगी। तो इस तरीके से जो भी इसका पूरा डिस्क्रिप्शन है वो आप बच्चों को बताएंगे। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का आप यूज़ करेंगे और अगर आप इस ट्रेजेडी का एक चार्ट पेपर बना सकते हैं तो आप चार्ट पेपर बनाएंगे और उसका यहाँ पर क्या करेंगे, मिनिएचर लगाएंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट स्पष्टीकरण पे आएंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है, सामूहिक अंतिम संस्कार, यानी कि जब ये ट्रेजेडी हुई तो बहुत ज़्यादा मौतें हुई, तो इसमें लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा लोग क्या हैं अभी भी आज के टाइम पर भी इतना इत, इतना ज़्यादा इसका एक असर रह गया है, जिसमें जैसा कि इसमें लिखा है जहरीली जो जहरीली गैसें थीं, जहरीली गैस के संपर्क में आने से ज़्यादातर लोग गरीब जो कामकाजी परिवारों के लोग थे उनमें से लगभग पचास हज़ार लोग आज भी इतने बीमार हैं कि कुछ काम नहीं कर सकते, यानी कि उस समय का असर आज तक है यहाँ पर। तो इसके अंदर जितना भी डिस्क्रिप्शन है वो आप बच्चों को बताएंगे। उसके बाद छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का आप यूज़ करेंगे और इसके साथ ही आप बच्चों से एक मूल्यांकन प्रश्न पूछ लेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि बच्चे आपकी बातों को ध्यान से सुन रहे हैं नहीं। क्वेश्चन क्या है, गैस के संपर्क में आने से कितने लोग आज भी बीमार हैं? तो जो फिफ्टी थाउजेंड लोग हैं वो आज भी बीमार हैं। आगे हम इसमें टीचिंग पॉइंट, हमारा जो शिक्षण बिंदु है वो नेक्स्ट क्या लेंगे, यूनियन कार्बाइड कर्मचारी यूनियन के सदस्यों का आंदोलन। तो जब ये ट्रेजेडी हुई तो उस टाइम पर कुछ आंदोलन भी हुआ होगा ज़रूर। वहाँ के जो एम्प्लॉयज़ थे उन्होंने क्या किया, कर्मचारियों ने आंदोलन किया। तो उस आंदोलन के बारे में आप पूरा डिस्क्रिप्शन एक पैराग्राफ में पूरा बताएंगे ताकि बच्चों को मेन मेन जो इंफॉर्मेशन है उस बुक में जो दी हुई है वो सारी बच्चों को मिल जाए उस टॉपिक से रिलेटेड कि जो ये आंदोलन हुआ ये किस लिए हुआ और इसमें कौन शामिल था, किस तरीके किस तरीके से इसको किया गया। तो ये सारी चीज़ें इसमें स्पष्टीकरण में आपको बतानी है। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का आप यूज़ करेंगे और जो भी चीज़ें आप ब्लैक बोर्ड पर लिखेंगे उसका ब्लैक बोर्ड का मिनिएचर आप यहाँ लगाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर मूल्यांकन प्रश्न पूछेंगे, कंपनी से कितना मुआवजा मांगा गया और कब, यानी कि जब ट्रेजेडी हुई तो भाई वो किसके आ, किस लिए हुई, क्योंकि वो जो गैस थी वो बहुत ज़्यादा फैली और वो कहाँ से फैली, कंपनी से। तो उस कारखाने से जहाँ से वो फैली, तो जहाँ पर भी उसका एक एक ओनर है या कोई भी है तो उनकी जो एक पूरी कम्युनिटी होगी उन लोगों से मुआवजा मांगा गया। किसने मांगा, वहाँ के जो भी कर्मचारी थे, यानी कि जो भी एम्प्लॉयज़ थे। तो इस तरीके का आप क्वेश्चन बच्चों से पूछ सकते हैं। गैस राहत मंत्री से बात करते गैस पीड़ित, मतलब जितने भी गैस पीड़ित जिनको भी नुकसान हुआ, जिनकी भी हानि हुई, वो सारे जब मिनिस्टर से बात करते हैं तो उस समय का एक डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इसके अंदर, स्पष्टीकरण आप इसका भी लिखेंगे। तो इसके बाद आपको लिखना है स्टूडेंट्स एक्टिविटी में छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का आप यूज़ करेंगे। उसके बाद लास्ट में आप क्या करेंगे, पुनरावृत्ति प्रश्न पूछेंगे, रिकैपिचुलेशन क्वेश्चन पूछेंगे। आपने इतना पूरा चैप्टर पढ़ाया, पूरी स्टोरी इसके अंदर जितनी भी ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी वो सारी बच्चों को बताई, एज अ टीचिंग पॉइंट्स बना के आपको तीन से चार टीचिंग पॉइंट्स आप थर्टी फाइव या फोर्टी मिनट्स में पढ़ा सकते हैं। ज़्यादा बड़ा लेसन प्लान आपको नहीं बनाना, क्योंकि उतना एक्सप्लेन करने में मुश्किल होती है फिर उतने समय में। पुनरावृत्ति प्रश्न में आप पूछेंगे, पहला प्रश्न, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी, जहरीली गैस का नाम क्या था। तो इस तरीके के छोटे छोटे वन वर्ड आंसर या वन लाइन के आंसर टाइप आप क्वेश्चंस बच्चों से पूछ सकते हैं। होम असाइनमेंट या गृह कार्य के लिए आप बच्चों को क्या देंगे, एक लॉन्ग क्वेश्चन देंगे। भोपाल गैस त्रासदी को विस्तार से पढ़ें, मतलब एक असाइनमेंट आपने दे दिया बच्चों को या एक होमवर्क दे दिया कि आपको पूरी स्टोरी को पढ़ के आना है, पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ के आना है। उसके बाद पर्यवेक्षण टिप्पणी जो है, यहाँ पर जो भी सुपरवाइज़र आपके चैप्टर को सुपरवाइज़ करेंगे, आप जब भी लेसन प्लान डिलीवर कर रहे हैं, आपको जब भी सुपरवाइज़ किया जाएगा तब आपकी कमियाँ कहाँ कहाँ रह गई हैं, कहाँ आपने कौन सी आ, किस तरीके का एक्सप्लेन किया है। अगर आपका एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छा है और अगर आपने कहीं कमी छोड़ दी है, लेसन प्लान आप अच्छे से बना पाए हैं लेकिन आप उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाए, आपका ड्रेसिंग सेंस, आप डिसिप्लिन मेंटेन कर पा रहे हैं या नहीं, क्लास मेंटेन है या नहीं, तो ये सारी चीज़ें देखकर आपको सुपरवाइज़ किया जाता है कि आपकी कहाँ कमी रह गई है। अगर कमी रह जाती है तो उसको इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पर आपको रिमार्क्स मिलते हैं। So friends, thank you so much for watching this video. Subscribe my channel, share this video with your friends also, like and comment on this. Thank you so much.